हेलो एप्रीबन कैसे हैं आप सब आज हम बनाएंगे चिल्ली पटेटो बनाने के लिए हमने पाँच आलू लिए और ये अच्छी तरह मैंने इनका चिल्का उतार दिया अच्छी तरह वाश कर लिए अब एक आलू लेंगे बीच में सैसे काटेंगे और फ्रेंच फ्राइज वाली जो है शेप बोल लेंगे इसमें यह हमारे सारे आलू कट गए है अब इनको हम पानी में डाल लेंगे अब इसमें हम पांच चमच कॉन फ्लार डालेंगे अब इसमें हम पांच चमच कॉन फ्लार डालेंगे अब इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे आलू पर अच्छी तरह कोट हो जाना चीए यह हमारे आलू अच्छी तरह कोट हो गए है यह हमने तेल रंदियत गरब होने के लिए अब हम एक डाल के देखेंगे कि हमारा तेल अच्छी तरह गरब हो गया है तो यह हमारा तेल अच्छी तरह गरब हो गया है अब हम अपने यह फ्रेंश फ्राइस को इसमें डालेंगे यह हमारे आलू प्राई हो चुक है, इसी तरह हम अभी अपने सभी आलू को प्राई कर लेंगे, देखे हमारे सभी आलू प्राई हो गया, देखे कितने क्रिस्पी है यह देखी, इन्हें आप फ्रेंच फ्राइस की तरह भी खा सकते हैं, पर हम बना रहे हैं चिली पटाटो, यह हमने एक चामस्तिय ड़दाला था इसमें, यह हमारा गरम हो गया है, आज अब इसमें डालेंगे हम लसन, यह बारी काटा हुआ है मैंने इसमें पर्शी तरह कुनेंगे यह मारा लसन गुन गया है, इसमें डालेंगे प्याज इसको जादा नहीं भूना है, हलका हलका सा भूना है, यही थोड़ी हमें फित-फिती रखनी है, यहीं हमारी प्यास भून गई है, इसमें हम डालेगी शिबला में, इसको तो मिनेट के लिए भूने एक लगाने है, एक टमर के लिए पलीज, एक टमर के लिए जो एक लागे, एक चिली सोस, तोया सोस, दो चमाच चमाच केचप, एक चमाच रमाच, यह हमने एक चमाच अरोट लिया था और थोड़ा सा पाली डाल के इसको ऐसे पुल लिया है और इसमें डालेंगे, इससे हमारी क्ले भी बहुत अच्छी हो जाएगी, यह देखे हमारी सोस कितनी अच्छी बनी है, अब इसमें हम अपने यह फ्रेंच फ्रैस डाल देंगे, अच्छी तरह मिक्स करेंगे, यह हमारी चिल्ली पटेटो बन चुके, कमेंट बॉक्स में बताना हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी? कि बने चाले इसमें कि अच्छी परका कि में अच्छी इसमें में लगी तरह मिक्समें आपको कैसी से इक अच्छी एागी लगशित वथे से में उ입니다. मूलाले गजभी आपको कि अच्छी पिए-से बने न हो टें च्रा हो वे साफ